नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल aman prayas gk gs में। तो जैसा कि फ्रेंड्स, आज है आपका 26 सितंबर और 26 सितंबर को आपका SSC CGL का लास्ट एग्जाम है, जो कि आपका सेकंड शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो गया है। सेकंड शिफ्ट में जीके जीएस से 25 प्रश्न पूछे गए थे, उन 25 में से अधिकतम जितना रियल प्रश्न अभी तक मिल सकते थे वो मिल गए हैं। सभी प्रश्न प्रश्न आपके 100% रियल हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और इसका जो PDF है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग जाकर उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। और जो लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप लोग नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल कॉल पर क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न से। तो आज का हमारा जो पहला जो प्रश्न है फ्रेंड्स हुआ है कि चंदेरी का जो युद्ध है आपका किसके मध्य में हुआ था, ठीक है। तो चंदेरी के युद्ध की बात करते हैं तो चंदेरी का जो युद्ध है आपको हम पहले ही भी एक हज़ार बार बताए हैं कि चंदेरी का युद्ध बाबर और राजपूत शासक जो था मेदिनी राय के बीच 1528 में है, जो कि आपका लड़ा गया था, ठीक है। तो उनतीस जनवरी को लड़ा गया था मुगल सम्राट राजपूत शासक मेदिनी राय और बाबर के बीच, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि पद्म विभूषण पुरस्कार विजेता उम उमियालपुरम के शिवरमन एक डैश के खिलाड़ी हैं। तो के के शिवरमन की बात करते हैं तो यह आपके मृदंगम के खिलाड़ी हैं, यानी कि मृदंगम वाद्य यंत्र से संबंधित है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, कर्नाटक मृदंगम मृदमान है। और 2001 में मद्रास संगीत अकादमी की संगीत कलानिधि से सम्मानित किया गया। और 26 जनवरी 2010 को आपका उन्हें देश के इकसठवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जो है पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया। 2010 में केरल विश्वविद्यालय से डॉक्टरेट डॉक्टरेट की मानद उपाधि है जो कि इन्होंने लिया था, ठीक है। तो इसको भी याद रखना पड़ेगा। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि आपका तो SSC CGL का जो एग्ज़ाम है आपका समाप्त हो गया है। तो जितना भी अभी तक शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है, टोटल आपका छत्तीस शिफ्टों में एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है। उन छत्तीस शिफ्टों में हमने जो है आपका लगभग सात सौ प्लस जो क्वेश्चन है हमने आपको पा लिया है, जो कि बच्चे के द्वारा ही बताए गए हैं। अगर इसका आप PDF लेना चाहते हैं सात सौ प्रश्नों का विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ, ठीक है। ये PDF जो है आपको जो एमटीएस का एग्ज़ाम तीस सितंबर से शुरू होना है उसमें आपको हंड्रेड परसेंट जो कि लाभकारी सिद्ध होगा, ठीक है। हंड्रेड परसेंट मतलब हंड्रेड परसेंट आपके जो एमटीएस में जो एग्जाम पूछे जाएंगे जीके जिसका, उसमें से अस्सी परसेंट जो क्वेश्चन है आपको इसी में से पूछे जाएंगे। आपको हम जब एग्जाम आपका स्टार्ट होगा तो एक एक प्रश्न आपको इसमें से हम सर्च करके दिखाएंगे, ठीक है। तो अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो मात्र ट्वेंटी फाइव रुपये में आप इसे ले सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी क्लिक करके आप लोग डायरेक्ट रीडायरेक्ट हो सकते हैं व्हाट्सअप नंबर पर, ठीक है। लेकिन अगर आप हमारा टॉपिक वाइज ई बुक लेना चाहते हैं, ठीक है, जिसमें आपको टो, टोटल 45 टॉपिक्स मिलते हैं, ठीक है, वो टॉपिक्स आपके इसमें ऐड किए गए हैं, जहाँ से एग्जाम में आपके प्रश्न जो कि हर साल रिपीट होते हैं, जैसा वाद्य यंत्र हो गया, इसके अलावा नर्तंगना हो गया, ये कौन से नृत्य से संबंधित है, ठीक है, और भी स्कीम वगैरह हो गया, आर्टिकल हो गया, ठीक है, संविधान के पार्ट हो गए, ये सभी सारी टॉपिक है जो कि इसमें ऐड किया गया है। इस टॉप इस ईबुक का जो प्राइस रखा गया है आपका फोर्टी नाइन रुपये रखा गया है। इसको भी सेम नंबर पर आप बाय कर सकते हैं। अगर आप इस ईबुक को बाय करते हैं तो आपको ये जो पीडीएफ है SSC CGL का मेमोरी बेस्ड जो क्वेश्चन वाला साढ़े छः सौ या सात सौ प्रश्नों का, वो आपको फ्री मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग देख लीजिएगा आपको कौन सा बाय करना है। बाकी दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग जाकर उसको ज़रूर से ज़रूर एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। ये जो पीडीएफ है आपको एग्जाम में लाभदायक सिद्ध होगा ही होगा, ठीक है। अगला जो प्रश्न आपसे पूछा गया कि बेलूर मठ का स्थापना है जो कि किसने किया था, तो बेलूर मठ की स्थापना की जब हम लोग बात करते हैं तो स्वामी विवेकानंद आपका इसका राइट आंसर होगा। बेलूर मठ रामकृष्ण मठ और रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय है, जिसकी स्थापना रामकृष्ण परमहंस के मुख्य शिष्य स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा किया गया था। अगला है केसलिंग जो शब्द है किस खेल से संबंधित है, यानी castling is associated with the game of dash, तो इसका राइट आंसर आपका शतरंज होगा। शतरंज में केसलिंग एक असामान्य चाल है जो आपको कई अलग अलग क्रियाएं करने की अनुमति देता है। शतरंज और कैसल शब्द के बीच एक संबंध है। कैसलिंग के रूप में जाने जानी जाने वाली शतरंज चाल में एक खिलाड़ी राजा को उसकी रैंक पर एक किश्ती की दिशा में दो वर्गों में आगे बढ़ाता है और फिर किश्ती को उस वर्ग में आगे बढ़ाता है जिसे राजा ने पार किया है। शतरंज में एक अनोखी चाल कैसलिंग चाल है, ठीक है। अगला है कि भारत में मथुरा मथुरा कला शैली का जो आरंभ है किसके द्वारा किया गया था, तो मथुरा कला शैली का आरंभ आपका कुषाण वंश के द्वारा किया गया, तो इसका राइट आंसर आपका कुषाण होगा, ठीक है। मथुरा कला विश्वविद्यालय को कुषाण के द्वारा भारत में पेश किया गया था, ठीक है। मथुरा कला विश्वविद्यालय पहली शताब्दी ईस्वी के दौरान कुषाण सम्राट कनिष्क के शासनकाल में विकसित हुआ। यह अपने आत्मसात यानी कि सदृष्टिकरण चरित्र के लिए प्रसिद्ध है। चार जैन जितनों की सर्वतोभद्रिका छवि मथुरा शैली की विशेषता है। बुद्ध, यक्ष यक्ष, यक्षिणी, शैव, वैष्णव वैष्णव देवताओं की छवियां और चित्रमूर्तियां बहुतायत में बनाई गई हैं। अगला है फुगड़ी नृत्य किस राज्य से संबंधित है, तो फुगड़ी नृत्य की बात करेंगे तो राइट आंसर आपका गोवा होगा। फुगड़ी गोवा का लोक नृत्य है जो कोंकण क्षेत्र की महिलाओं के द्वारा गणेश चतुर्थी और व्रत वत्र जैसे धार्मिक त्योहारों के दौरान किया जाता है। अगला है नेशनल गेम्स दो हज़ार बाईस में किसने छः गोल्ड जीत कर इतिहास रचा था, तो इसका राइट आंसर आपका हंसिका रामचंद्रन हो जाएंगे, ठीक है, जिसने जिन्होंने सात मेडल है जो कि जीता है, जिसमें से छः मेडल आपका गोल्ड था। और इनका संबंध की बात करेंगे तो इनका संबंध था आपका स्विमिंग से, शायद आपका संबंध ही पूछा गया था, ठीक है, तो इनका संबंध आपका क्या था, स्विमिंग से था। इसके अलावा नेशनल गेम्स में टोटल इकसठ गोल्ड, पैंतीस सिल्वर, पैंतीस सिल्वर, बत्तीस ब्रॉन्ज मेडल के साथ जो सेना की टीम थी वो टॉप पर रही थी। और बलिंदर सिंह ट्रॉफी जो कि अपने नाम है इन्होंने किया था। और चौदह साल की जो हर्षिका था, हंसिका थी, ये इनका पहला गेम्स था, उन्होंने इस गोल्ड समेत सात मेडल है अपने नाम किए थे, कर्नाटक के रहने वाली हैं। अगला है what is the rank of Sri Lanka in H D I two thousand twenty two, तो इसका राइट आंसर होगा seventy three out of one ninety one countries. ठीक है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी की इक्कीस बाईस की मानव विकास सूचकांक एचडीआई रिपोर्ट के अनुसार श्रीलंका एक सौ इक्यानवे देशों में तिहत्तरवें स्थान पर था। इसने इसे भारतीय उपमहाद्वीप में शीर्ष प्रदर्शन करने वाला बना दिया था। अगला है the port of reduced pressure on Bombay port is six, चार ऑप्शन इसी प्रकार से दिए गए थे, पारादीप, हल्दिया, नाना शेवा एंड मंडला। तो इसका राइट आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, जिसे कि हम लोग नाना शेवा बंदरगाह के नाम से भी जानते हैं। तो मुंबई बंदरगाह पर दबाव कम करने के लिए न्हावा शेवा स्थित जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह को सैटेलाइट बंदरगाह के रूप में विकसित किया गया था। यह भारत का सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह है। अगला आया था मच्छर किस फाइलम से संबंधित है, तो ऑर्थोपोडा संघ से संबंधित है। मच्छर हो गया, कीट हो गया, ये सभी आपका ऑर्थोपोडा संघ का ही है। अगला है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना के लिए कितने रुपए आवंटित किए, तो इसका राइट आंसर आपका होगा एक हज़ार करोड़ रुपए। ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार ने नंद बाबा दुग्ध मिशन के लिए एक हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए। इस योजना का मुख्य उद्देश्य प्रदेश में दुग्ध उत्पादन को बढ़ावा देना, पशुपालकों की आय की वृद्धि करना था। अगला है कि पर्वतों पर सबसे अधिक वर्षा कहाँ पर होता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो दोस्तों आपका पवनमुखी ढाल होगा। पर्वतों पर सबसे अधिक वर्षा आमतौर पर पवन पवनमुखी ढाल यानी कि विंडवार्ड साइड पर होता है। जब आर्द्र हवाएं पर्वतों से टकराती हैं तो उन्हें ऊपर उठाना पड़ता है। ऊंचाई पर पहुंचने पर यह हवाएं ठंडी हो जाती है और संघनित होकर वर्षा के रूप में गिरती है। इस प्रक्रिया को पर्वतीय वर्षा यानी कि ओरोग्राफिक रेनफॉल कहा जाता है। अगला है यदि सरकार यदि सरकारी राजस्व व्यय राजस्व प्राप्ति से अधिक हो तो इसे क्या कहा जाता है, तो इसे आपका राजस्व घाटा कहा जाता है। जब किसी सरकार का राजस्व व्यय राजस्व प्राप्तियों से अधिक हो जाता है तो इसे राजस्व घाटा है जो कि कहा जाता है। राजस्व व्यय से तात्पर्य सरकार के द्वारा की जाने वाली दैनिक परिचालन खर्चों खर्चों से है, जैसा वेतन, पेंशन और ऋण पर ब्याज का भुगतान। राजस्व प्राप्तियां वह धनराशि है जो सरकार को संचालन के सामान्य पाठ्यक्रम के दौरान कर संग्रह और अन्य स्रोतों से प्राप्त होता है। इसके अलावा राजस्व घाटे का अनिवार्य रूप से मतलब है कि सरकार की अपनी कमाई सरकारी विभागों को चलाने, सेवाओं को सेवाओं के प्रावधान की परिचालन लागत को पूरा करने के लिए अपर्याप्त है। अगला है भारतीय संविधान ने न्यायिक समीक्षा की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता का प्रावधान किस देश से लिया है, तो राइट आंसर आपका यूएसए हो जाएगा। यूएसए कहें तो अमेरिका। अमेरिका के संविधान से मौलिक अधिकार, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायिक समीक्षा, राष्ट्रपति पर महाभियोग, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाना, उपाध्यक्ष का पद है जो कि लिया गया है। ब्रिटेन के संविधान से संसदीय कानून, कानून का नियम, विधायी प्रक्रिया, एकल नागरिकता, कैबिनेट प्रणाली, विशेषाधिकार संबंधी लेखन, संसदीय विशेषाधिकार, द्विसदनीयता लिया गया है। जर्मनी के संविधान से लिया गया है आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन। जापान के संविधान से विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची, व्यापार वाणिज्य की स्वतंत्रता और संसद के दोनों सदन की संयुक्त बैठक। दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है क्या राज्यसभा के राज्यसभा के सदस्यों के चुनाव के सदस्यों का चुनाव, इसके अलावा संशोधन की प्रक्रिया, ये सभी लिया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ें है। अगला है रोटेला पंडुगा किस राज्य का त्यौहार है? तो इसका राइट आंसर आपका आंध्र प्रदेश होगा। रोटियों की ईद या रोटेला पंडुगा एक वार्षिक तीन दिवसीय त्यौहार है जो नेल्लोर आंध्र प्रदेश भारत में बारह शहीद दरगाह पर आयोजित किया जाता है। यह वार्षिक कार्यक्रम मुहर्रम के महीने में दरगाह में दफन बारह शहीदों के पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है। दरगाह पर आने वाली महिलाएं नेल्लोर टैंक में रोटियां का आदान प्रदान करती हैं। अगला है सबसे कम अवधि के लिए प्रधानमंत्री कौन रहे थे? तो इसका राइट आंसर गुलजारी लाल नंदा होगा। अगर हम सबसे कम समय तक के देश के प्रधानमंत्री की बात करेंगे तो गुलजारी लाल नंदा इस रिकॉर्ड को अपने नाम है जो कि किए हैं। और वहीं प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की मौत के बाद 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ से 9 जून उन्नीस सौ चौंसठ तक देश के प्रधानमंत्री रहे थे। गुलजारी लाल नंदा पहले कार्यवाहक प्रधानमंत्री के तौर पर सबसे कम समय तक देश के प्रधानमंत्री पद पर रहे। उन्होंने मात्र तेरह दिनों तक इस पद को संभाला था। और भारत के पहले जो प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू सबसे अधिक समय तक प्रधानमंत्री रहे। और इस बात को भी याद रखिएगा, सबसे कम समय तक गुलजारी लाल नंदा, ठीक है। इसके अलावा अटल कुमारी वाजपेयी की बात करते हैं तो टोटल दो हज़ार दो सौ बहत्तर दिनों तक ये प्रधानमंत्री पद पर आसीन रहे। अटल बिहारी वाजपेयी पहली बार सोलह दिन के लिए पीएम बने थे। इसके बाद उन्नीस मार्च उन्नीस सौ अंठानवे से बाईस मार्च दो हज़ार तक पीएम रहे। इस दौरान उन्होंने छः साल चौवन दिन का कार्यकाल पूरा किया या प्रधानमंत्री पद पर रहे, ठीक है। अलग अलग अभी तक टोटल सत्रह प्रधानमंत्री हैं जो कि रह चुके हैं, ठीक है। तो पहला है जवाहरलाल नेहरू, भारत के सबसे पहले प्रधानमंत्री, लंबे समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री। गुलजारी लाल नंदा सबसे कम समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री, साथ में कार्यवाहक प्रधानमंत्री पहले। लाल बहादुर शास्त्री की बात करते हैं तो उन्नीस सौ पैंसठ में भारत भारत पाकिस्तान युद्ध के समय जय जवान जय किसान का नारा दिया। गुलजारी लाल नंदा सबसे कम समय तक प्रधानमंत्री रहे, ठीक है। इंदिरा गांधी भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री रहीं। मोरारजी देसाई की बात करेंगे तो सबसे वृद्ध प्रधानमंत्री रहे थे और पद से इस्तीफा देने वाले भी ये पहले प्रधानमंत्री थे। चौधरी चरण सिंह की बात करेंगे तो अकेला ऐसा सीएम थे, पीएम थे जिन्होंने संसद का सामना किया था। इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री दूसरी बार संभालने वाली पहली महिला। राजीव गांधी सबसे युवा प्रधानमंत्री रहे थे। विश्व विश्वनाथ प्रताप सिंह की बात करेंगे तो पहले पीएम थे जिन्होंने अविश्वास प्रस्ताव पास होने पर पद छोड़ा था। चंद्रशेखर की बात करेंगे तो समाजवादी जनता पार्टी से संबंधित थे। पीवी नरसिम्हा राव की बात करेंगे तो दक्षिण भारत से पहले पीएम थे। अटल बिहारी वाजपेयी की बात करेंगे तो केवल एक वोट से इनकी सरकार गिर गई थी। एच डी देवगौड़ा की बात करते हैं तो ये भी जनता दल से संबंधित थे। इंदर कुमार गुजराल की बात करेंगे तो व्यक्ति व्यक्तिगत रूप से आपके भारत के तेरहवें प्रधानमंत्री थे। अटल बिहारी वाजपेयी आपके पहले गैर कांग्रेसी पीएम थे जिन्होंने कार्यकाल पूरा किया। मनमोहन सिंह पहले सिख प्रधानमंत्री थे। नरेंद्र मोदी की बात करेंगे तो दूसरे गुजराती पीएम है, पहले आपके मोरारजी देसाई थे और चौथे पीएम है जो कि लगातार दूसरा कार्यकाल पूरा करेंगे, ठीक है। तो ये भी चीज़ है।
अगला है कि एक छड़ चुंबक को लटकाया गया तथा वो घूमने के लिए स्वतंत्र है तो चुंबक का उत्तरी ध्रुव किस दिशा में, उत्तरी ध्रुव किस दिशा में इंगित करेगा? तो इसका राइट आंसर आपका उत्तर की ओर होगा, उत्तर की ओर होगा। चुंबक के दो ध्रुव होता है, उत्तर और दक्षिण। जब स्वतंत्र रूप से निलंबित किया जाता है तो चुंबक खुद को संरेखित करता है ताकि इसका उत्तरी ध्रुव पृथ्वी के भौगोलिक उत्तरी ध्रुव की ओर इंगित करे। ऐसा इसलिए होता क्योंकि पृथ्वी अपने चुंबकीय दक्षिण ध्रुव के साथ भौगोलिक उत्तरी ध्रुव के पास चुंबक की तरह व्यवहार करता है। ठीक है, अगला है राजकोषीय घाटा की परिभाषा आपको देखने को मिला था। तो राजकोषीय घाटा वह राशि है जिससे सरकार का कुल व्यय उसकी कुल प्राप्तियों कहें तो धारों को छोड़कर से अधिक होता है। दूसरे शब्दों में राजकोषीय घाटा तब होता है जब सरकार का व्यय किसी वित्तीय वर्ष में अर्जित राजस्व से अधिक होता है। सरकारी घाटा उस राशि को संदर्भित करता है जिससे सरकारी व्यय उसके राजस्व से अधिक होता है। अगला है कि भारत में तिब्बत किस सांगपो नदी को कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर ब्रह्मपुत्र होगा। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बती पठार से निकलने वाली अंतिम बड़े पैमाने पर मुक्त बहने वाली नदी है। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम मानसरोवर झील के पास कैलाश श्रेणी के चेमुवांगडुंग ग्लेशियर से होता है। यारलुंग जांगबो ब्रह्मपुत्र के ऊपरी मार्ग तिब्बत का नाम है। यारलुंग जांगबो का यारलुंग सांगपो के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इसके अलावा तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को सांगपो, बांग्लादेश में जमुना और बांग्लादेश में जमुना और ब्रह्मपुत्र की प्रमुख सहायक नदी में सोबनसिरी, कामेंग, मानस, लोहित, तिस्ता और संकोश है। और ब्रह्मपुत्र नदी बंगाल खाड़ी में गिरती है, इसे लाल नदी के नाम से भी जाना जाता है। इसकी सहायक नदियाँ में तिस्ता, लोहित, सुबनसिरी आदि है। ठीक है, अगला आपको मिलान करने के लिए आया था, करेक्ट मैच करने के लिए आया था यीस्ट का, ग्लूकोज का, ग्लाइकोस ग्लाइकोसिस का और प्यूरिक एसिड का। ठीक है, तो ईस्ट में मिलान करना था use of use of fermentation को ग्लूकोज में बेस्ट सोर्स ऑफ एनर्जी में और ग्लाइकोसिस में कन्वर्ट ग्लूकोज इनटू पायरुवेट में एंड पायरुविक एसिड को प्रोडक्ट प्रोडक्ट ऑफ ग्लाइकोसाइसिस में। ठीक है, तो ये आपको मिलान करना था। अगला है 2019 में असमिया कवि डैश को भारत रत्न से सम्मानित किया गया, तो राइट आंसर आपका भूपेन हजारिका होगा। भूपेन हजारिका को है जो कि भारत रत्न अवार्ड से है जो कि सम्मानित किया गया था 2019 में। ठीक है, ये बंगाल से संबंधित था, असमिया गायक हैं और इन्हें सुधा कंठ के नाम से है जो कि जाना जाता है, जिसका अर्थ होता है कोकिला। अगला है, अगला क्वेश्चन नहीं है आपका, अगला इतना ही प्रश्न पूछा गया था, हालांकि एक प्रश्न और पूछा गया था गदर पार्टी की स्थापना से संबंधित प्रश्न आपके एग्जाम में आया था कि गदर पार्टी का जो स्थापना है वो आपका सैन फ्रांसिस्को में किसने किया था। ठीक है, तो गदर पार्टी की स्थापना की बात करेंगे तो ये आपका लाला हर हरदयाल के द्वारा है जो कि आपका ये स्थापित किया गया था। कहाँ पर? यूएसए में। यूएसए में भी कहाँ? तो सैन फ्रांसिस्को में आपका सन 1913 में। ठीक है, तो इसको भी आप याद कीजिएगा, ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में जो कि पूछे गए थे। ठीक है, तो आशा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया है। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद फ्रेंड्स।